Hello everyone, आपने MPK खजराव Temples के बारे में तो सुना ही होगा आईए हम आज जानते हैं कि ये Temples किस स्टाइल में बने है तो इनका जो स्टाइल है उसे हम कहते हैं Naga Style of Temple Architecture या North Indian Style of Temple Architecture ये Temples जो हैं इनके कुछ important components हैं जो इन्हें सबसे अलग बनाते हैं पहला component है कि ये सारे Temples एक raised platform पे बने हुए होते हैं जिनको हम बोलते हैं जगती और जैसे ही हम Temple में एंटर करते हैं तो सबसे पहले आता है Entrance Forge जिसको बोला जाता है अर्ध मंडप अर्ध मंडप के बाद आता है मंडप जो की है Assembly Hall मंडप के बाद आता है महा मंडप और महा मंडप के बाद आता है अंतराल जो की महा मंडप और गरबग्रे को जोडता है गर्बग्रह जो है वहाँ पर जो temple का main shrine है वो निवास करता है और गर्बग्रह के just उपर उसकी जो roof होती है उसको हम बोलते हैं शिकर जो mound shape का होता है शिकर के उपर होता है आमलक जो की एक disc shape का होता है और आमलक के उपर आता है कलश और ये कुछ components हैं जो की नागर style of temple architecture में आपको देखने को मिलेंगे इसी तरीके के informative content के लिए आप हमारे Kottal Academy भुपाल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें